अजय और आप देख रहे हैं IDTV. चुनाव का बिगुल बज चुका है, आचार संहिता लगा हुआ है, चूंकि उत्तर प्रदेश गाजीपुर जिला के जमनिया विधानसभा दिलदारनगर में उपस्थित हूं मैं। और आपको बता दूं, एक घूमते घूमते एक स्कूल मुझे दिखाई दिया जो कि इंटर तक है। ये राजकीय बालिका इंटर कॉलेज है, अगर दिखाना चाहे हमारे सहयोगी तो दिखाएं पूर्णतः। ये राजकीय इंटर कॉलेज है, लेकिन राजकीय भी सही से नहीं मिट चुका है, बस बालिका झलक रहा है, इंटर कॉलेज झलक रहा है और अंदर का जो नज़ारा स्थिति है उसको हम दिखाएंगे। ये राजकीय बालिका इंटर कॉलेज दिलदारनगर गाजीपुर, विषय सूची कक्षा नौ व दस, हिंदी, अंग्रेजी, संस्कृत, ये मतलब सब्जेक्ट का है। और हम दिखा देते हैं यहाँ पे ये प्रिंसिपल का ऑफिस है, प्राचार्य का है, और ये समय सारणी भी लिखा हुआ है। ये समय सारणी है बच्चों का इस, और कुछ लोग हैं हमारे साथ, इसकी जो वास्तविकता है और जेन्युइन चीजें हैं उस पर लोग हमसे बातचीत करेंगे। लेकिन हम एक दृश्य दिखाएंगे आपको, इस स्कूल का नज़ारा दिखाएंगे। अगर गौर देने वाली चीज है तो देखिए, ये जो ताला है ये हमको तो लग रहा है वर्षों से बंद है और जंग खा रही है। स्कूल भी जंग खा रहा है और यहाँ की दीवारें और ये जो इलेक्ट्रिक व्यवस्था है ये भी पूरा जर्जर स्थिति में है। कहा जाए तो पूर्णतः ये जो विद्यालय है बालिकाओं का ये जर्जर स्थिति में है, लेकिन इस चीज को कोई एक्सपोज करने वाला ना है और ना ही कोई इस चीजों को दिखाने वाला है। लेकिन हम आपको IDTV पर इस स्कूल के एक एक चीजों को मैं दिखाऊंगा आपको। से दिया जाए तो इस दरवाजे पर जो ताला ये सील है और ये प्रशासन के द्वारा लगता है कि सील है। अगर दे, देखा जाए ये लैब का मतलब छोर है, लेकिन इसमें इतनी गंदगी है कि हम ध्यान से इसके अंदर जा नहीं सकते हैं, बहुत सारा गंदगी है इसमें। ये जो छज्जा है देख सकते हैं, और ये टूट टूट के पूरा गिर रहा है बिल्डिंग।
आइए इधर ये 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 लैब है
थोड़ा लाइट जला, एसपी सिंह अपने मोबाइल से जला देख लीजिए, ये लेबोरेटरी है बच्चों का, और जो स्थिति है इसमें तो मतलब आप ज्यादा मत आइएगा। देखिए इसमें शीशा फेंका हुआ है और गंदगी बहुत ज्यादा है। ये पूरा जो अलमीरा है लकड़ी का, ये देख रहे हैं जर्जर स्थिति में है। इधर हम देखना, इधर देखिए सब जो अंदर की जो व्यवस्था है पूरा ध्वस्त है पूर्णतः।
आपको वर्तमान दिखाई दे रहे हैं, ये सब प्रयोगशाला है। देखा जाए ये अलमीरा जो रखा हुआ है, ये इस अलमीरा का जो स्थिति है, जर्जर स्थिति आप देख सकते हैं,
रूम है ये। लैट्रिन लैट्रिन बाथरूम है, शौचालय है।
देख सकते हैं। ये जो कोटेशन लिखा गया है, देखिए कितना अच्छा ये प्रेमचंद का कोटेशन लिखा हुआ उस समय जब विद्यालय लगता है चल रहा था तब, इसमें प्रकाश डाले हमारे सहयोगी, यश त्याग से मिलता है, धोखा घड़ी से नहीं। ये मुंशी प्रेमचंद जी का है।
ये बियर का देसी दारू।
देख सकते हैं कि इसमें जो है, अब मुझे लग रहा है कि विद्यालय कम आयासियों का ये अड्डा बन गया है। अब अब ये यहाँ माँ सरस्वती वासी ही नहीं करती हैं। ये इसमें देख सकते हैं कि ये जो दारू का पूर्णतः एकदम ये पी पी कर इसमें बोतल, उसमें भी बोतल बियर की और शराबों का बोतल ये दिखाई देता है। रॉयल स्टॉक का ये है। सब ताला जो था वो जर्जर स्थिति में था, लेकिन ये एक ऐसा कक्ष दिखाई दिया जिसमें एक नया ताला है और इस कक्ष में भी एक नया ताला है। अब क्यों है, कुछ लोग भी हैं हमसे बातचीत करने के लिए, उनसे हम बातचीत करेंगे। देख सकते हैं कि ये सब जो कहा जाए, क्या बोला जाए, है कि जो शराब का, शराबियों का एकदम खाना हो गया है अगर कहा जाए तो। ये विद्यालय का नज़ारा तो हमने आपको दिखा दिया, हम एजुकेशन व्यवस्था पर बात करेंगे, लेकिन चलते चलते विद्यालय में ही मुझे एक चीज़ दिखाई दिया। ये लोक समय, ये क्या है, लोकसभा निर्वाचन 2019 75 लोकसभा क्षेत्र Gazipur, इस पर लिस्ट लगा हुआ है सबका, विधानसभा क्षेत्र, विधानसभा क्षेत्र की संख्या, मतदान स्थल, ये सब लगा हुआ है।
लोकसभा निर्वाचन।
और मोबाइल नंबर भी यहाँ तक का सीओ का है, एसडीएम का है, डीएम का है, आरओ का है इत्यादि, ये बीएलओ का है, इसमें मोबाइल नंबर भी है। क्या नाम है भाई साहब आपका?
मेरा नाम लक्ष्मण विश्वकर्मा पड़ेगा और मैं यहाँ से 2017 में इस विद्यालय में प्रतिदिन जो है आता जाता रहता हूँ।
जी।
इसी की दुर्व्यवस्था को देखकर मुझे पीड़ा हुआ। ऐसा पीड़ा इसलिए हुआ कि मैं 2011 से 2015 में मैं सरकारी कॉलेज में पढ़ा लिखा हूँ और जब मैं अपने गांव में आया तो देखा कि जहाँ मेरी बहनें पढ़ती थी आज वो कंडीशन कूड़े के भाव में हो चुका है। यहाँ पर शिक्षिकाओं की नियुक्ति हुआ, आठ दस अध्यापिका जो है यहाँ पर पढ़ाती है, सिर्फ कागज पर पढ़ाती हैं। यहाँ पर आप हकीकत में कैमरे के माध्यम से आप देख लिए कोई सिस्टम है, यहाँ दुआरू गाजा राजा सब आते कागज पर यहाँ के कर्मचारी ड्यूटी कर रहे हैं। ये देखिए, ये विधानसभा क्षेत्र है, जमनिया है, विधानसभा क्षेत्र का नाम तीन सौ उन्यासी है, का मतदान स्थल का नाम है राजकीय बालिका इंटर का मतदान।
ये चुनाव इसमें है इसमें चुनाव होगा।
इसमें चुनाव होता है, इसमें अगर यह विद्यालय ऐसा कंडीशन में बदहाल है तो इसमें एसडीएम, सीओ, बीएलओ, मजिस्ट्रेट सारे लोग लिपापोती है। यहाँ तक कि यहाँ पहली बार विधानसभा में
अच्छा एक बात बताइए मतलब चुनाव होगा तो डीएम साहब का भी नंबर है, एसडीएम का, तो ये सीओ और एसडीएम तो यहाँ आएँगे ही, तो आते हैं तो ये सब चीजें नहीं देखते हैं।
हाँ हाँ। ये ये निश्चित और ये इतिहास में पहली बार हुआ है कि यहाँ डीएम कभी सर्वे करने नहीं आता है। एसडीएम भी अगर ऐसा कसम से होता तो ऐसी दुर्व्यवस्था नहीं होती। यह सिर्फ कागज पर लिख देते हैं कि यहाँ की सुरक्षा स्टैंडर्ड है। आपने देख लिया शौचालय नहीं है, ऐसे केंद्र को क्यों सेंटर बनाएगा? मैं निर्वाचन अधिकारी से मैं मांग करता हूं कि इस विद्यालय में जो निर्वाचन होने वाला उसको तत्काल निरस्त कर दिया जाए। कसम से अगर ऐसी नहीं होती है तो अगर मेरे अंदर का पीड़ा आ जाएगी तो निर्वाचन क्षेत्र में मैं ये जो है मैं दिखा दूंगा कि यहाँ पर मतदान नहीं होना चाहिए, या मतदान उसी शर्त पर होना चाहिए जो निर्वाचन अधिकारी को जो नियम नियमावली है, बाथरूम स्वच्छ होना चाहिए, यहाँ एक भी दारू का बोतल भी नहीं होनी चाहिए।
ठीक है सर, अभी एजुकेशन व्यवस्था पर हम बात करते हैं। पहले तो यहाँ का जो दृश्य है, नज़ारा है, उस चीज़ को हम प्रत्यक्ष दिखा देते हैं। ये अगर हम आते हैं तो ये फील्ड है, विद्यालय का फील्ड है, और जिस स्थिति में आपको जर्जर जो विद्यालय दिखाई दिया है हम दिखाएंगे, ये फील्ड है और तमाम जो यहाँ की बिल्डिंगें हैं अभी भी मेंटेनेंस कर दिया जाए तो बहुत अच्छी स्थिति में है, लेकिन कुछ मतलब स्थिति विद्यालय का है। यहाँ बताया जा रहा है कि यहाँ टीचर नियुक्त हैं लेकिन कागज के तौर पे हैं। और
मेरा नाम एकलव्य जायसवाल है।
ये मतलब सरकार एजुकेशन व्यवस्था पर इतना जोर दे रही है, ये
देखिए, ये केवल कागज़ों में शिक्षा व्यवस्था, बदहाली, गरीबी, समाज सब जो है कागज़ों में ही है, जबकि हकीकत पे कुछ नहीं। आप देख रहे हैं यहाँ पे हम लोग जब लोग हम लोग छोटे थे तो यहाँ इतनी लड़, लड़कियाँ पढ़ती थी, हमारी बहनें पढ़ती थी, तीन हज़ार चार हज़ार की संख्या में। आज ये जर्जर की स्थिति में हो गया है। ये दीवारें गिर गई, यहाँ जुआ अड्डा हो गया है, शराबियों का जमावड़ा हो गया है, शिक्षा के नाम पे शून्य है, जबकि सरकार की अपेक्षा का शिकार है। पाँच साल ये सरकार क्या किया? कुछ नहीं किया। बेरोजगारी बढ़ गया, शिक्षा का हालत देख ही रहे हैं आप, देख रहे हैं पूरा समाज देख रहा है, बिल्डिंगें टूट गई हैं, कोई पूछने वाला नहीं है, न शिक्षा का अधिकारी, कोई कुछ नहीं कर रहा है।
यहाँ के जो मतलब जो वर्तमान विधायक कौन है यहाँ पे अभी?
सुनीता सिंह है।
तो आप लोग कहीं जाते नहीं, मिलते नहीं, या उच्च अधिकारियों से क्यों नहीं मिलते हैं आप लोग?
हम लोग बहुत बार बहुत बार मिले, बहुत बार लिखी दिए, वो बोली कि नहीं ठीक है, हम आते हैं देखते हैं, लेकिन कभी AajTak आई नहीं, देखने तक नहीं आई। चुनाव से पहले भी हम लोग कहे थे, संज्ञान में मामला था, लिखित और मौखिक दोनों, लेकिन इस पर कोई विचार करने वाला नहीं है, विधायक हो या सांसद हो।
कब कब से इसका स्थिति जर्जर स्थिति में है लक्ष्मण जी?
ये
ऐसा है ना सर कि मैंने ये ये सारा सिस्टम को 2017 में जिलाधिकारी को एक पत्र दिया था।
ये क्या ले बच्चे? नहीं नहीं, ये स्थिति बताइए कब से जर्जर?
इस पत्रक में डायरेक्ट नगर पंचायत अधिशासी अधिकारी और वर्तमान चेयरमैन भोलू चेयरमैन ने निरीक्षण किया था, जिसमें मनोज कुमार यादव जो जेई हैं सर्वे किए थे कि यह दीवार टूट चुका है।
ये स्थिति तेरह से है, दो हज़ार तेरह से है।
जब दीवार ही ऑलरेडी जो 40 फीट टूटा हुआ है तो शिक्षा कहाँ से होगी? रात को ये एक मेन गेट है, नॉर्मल जो है कि गेट बंद हुआ, लेकिन यहाँ पर 40 फीट का जो रो रोड का रास्ता दीवार टूटा हुआ तो ऑलरेडी तो वो खुला हुआ है। और इसमें जो है शासन द्वारा जो है हमने खुद अपनी दस हजार रुपये लगाकर इसका एस्टिमेट बनवाया था। और यहाँ पर भारत सरकार का जो ये वर्तमान मुख्यमंत्री है, यहाँ के विधायिका जी हैं, ये कह देते कि ये विद्यालय में पैसा नहीं है। मैं ऐसा इसलिए कहता हूँ कि ये देखिए, ये मेरा पत्र है, सेवा में श्रीमान जिलाधिकारी महोदय दो हज़ार सत्रह में तहसीलदार साहब आदेश किया, मैंने खुद निरीक्षण किया, मैं खुद अपना पैसा इन्वेस्ट किया था। इसमें अधिशासी अधिकारी का नगर पंचायत का रिपोर्ट लगा हुआ है। रिपोर्ट लगने पर मनोज कुमार यादव जो नगर पंचायत के, इसने एस्टिमेट बनाया था नौ लाख अस्सी हजार रुपये का उस दीवार को बनाने के लिए। लेकिन यहाँ की दलाल है, यहाँ की सरकार की दलाल है, ये विद्यालय का कभी विकास नहीं देखना चाहती है। और इन्होंने ये किस टेंडर को जीरो कर दिया और एक रुपया भी नहीं लड़कियों का नाम पर तो वो लोग इस विद्यालय में एक रुपये पता नहीं, एक सातों कम से यहाँ पर इस क्षेत्र में लड़कियाँ आईएएस बनी है, डीएम बनी है, पीएचडी बनी है, किस क्षेत्र में काम नहीं किए। मैं बता देना चाहता हूँ कि दस वर्षों में इस क्षेत्र में मैं बता रहा हूँ कि एक भी लड़की बायोलॉजी क्लास है पूरे ये विधानसभा क्षेत्र में है ही नहीं ये विद्यालय।
अच्छा यहाँ यहाँ क्ला, क्लास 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 चलता है,
ये
क्लास चलता है क्या? कुछ लोग घर पे रहते हैं, कुछ लोग आते हैं, नहीं आते हैं। आप देख लीजिए लाइब्रेरियन का जो ड्यूटी होगी, चपरासी की नियुक्ति होगी, कोई ड्यूटी नहीं कर रहा है। सब घर घर गेट गेट कोई आके देख, आप देख रहे हैं, आप अपने कैमरे में कैद किए हुए हैं कि शराब, जुआ और तमाम तरह के गंदगी जो है इस विद्यालय में।
गेट यहाँ खुला हुआ था,
जब विद्यालय जो है शिक्षा मंदिर है, ये समाज का आईना होता है, वही हमारी दशा ये सरकार खराब कर रही है, तो हम आगे क्या विकास करेंगे? हम महिला सशक्त सशक्तिकरण की बात करती है ये सरकार, कहाँ है महिला सशक्तिकरण? ये देखिए दीवारें टूटी हुई है, न क्लास चल रहा है यहाँ, न लाइब्रेरियन आया है, न चपरासी है, कोई नहीं है इस विद्यालय में। जबकि इसका इसका नाम पूरे ज़िले में है, राजकीय बालिका इंटर कॉलेज। ऐसा कोई
कितने साल से ये बंद है?
ये आठ साल से बंद।
ये
मतलब कागज के तौर पर चल रहा है, इसे कहा जाए तो आज
हाँ कागज़ पे चल रहा है, लेकिन आठ सालों से इसकी दशा दुर्दशा सब चौपट है। इसको ना कोई देखने वाला है, ना कोई विधायक है, ना कोई मंत्री है, ना कोई चेयरमैन है, ना कोई मेंबर है।
ये जो ये जो विद्यालय है कला वर्ग से है, बायोलॉजी से है, मैथ से है, आर्ट से है, होम साइंस से है। लेकिन ये कागज के तौर पर लड़कियां अभी आती है, एडमिशन कराती है, वो निराश होकर चले जाती है, क्योंकि वो एडमिशन तभी ना कराए कि उनका शिक्षा हो, रूम अच्छा हो। यहाँ पर तो पढ़ाई होता है मैडम जी, कभी यहाँ पर जीते इस, इसमें तो सबसे बड़ी दोषी है यहाँ के प्रिंसिपल हैं, यहाँ का अध्यापिका है, यहाँ के जो डी I O से वो है। कभी इसकी दुरुस्ता के बारे में अब धीरे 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 जनसंख्या आज भी इस कॉलेज में पचास लड़कियाँ नामिनेट रूप से रजिस्टर्ड पढ़ रही हैं, लेकिन जब उनको कोई सुरक्षा मिलेगा नहीं तो उन जान अपनी इज्जत मर्यादा को बचाने के लिए प्राइवेट कॉलेज में अपना एडमिशन कराती है।
जो स्थिति स्कूल का जो खराब है, यहाँ कौन मतलब आएगा, कौन बच्चे आए, बच्चे आएंगे यहाँ पढ़ने के लिए? कोई तो नहीं आएगा।
अरे यहाँ पर बच्चियाँ तो सर एकदम हमको तो लगता है कि आज के डेट में जीरो है बच्चियाँ, लेकिन कागजी तौर पर पचास लड़कियाँ इसमें पढ़ रही हैं। लेकिन ऐसा क्यों हो रहा है? जो अध्यापिका है अगर वो पचास लड़कियां नहीं तो उनको तनख्वाह कौन देगा? एक महीने की तनख्वाह यहाँ पर पाँच लाख रुपया है।
डीआईएस उसमें मिला हुआ, बीएलओ मिला हुआ है, सीओ मिला हुआ है, एसडीएम मिला हुआ, विधायिका मिला हुआ, मुख्यमंत्री इसमें मिला मिला हुआ है। अगर ऐसा नहीं होता एक भी विद्यालय को बताइए पेंट किया हुआ है। यहाँ का सरकारी भवनों का जो सिलाई मशीन तो उसको तो चोरा के लेकर चले गए। यहाँ का प्रिंसिपल कभी एफ आई आर नहीं कराई। यहाँ का सारा सिस्टम वो ताला लाकर होकर ये देखिए दुतल्ला देख रहे हैं, हमको लगता है कि पाँच वर्ष में कभी इसकी दंगा। वहाँ पर शंकर जी का मंदिर है। जब जब यो, योगी महाराज कहते हैं कि यहाँ पर आइए आइए क्या है, वहाँ पर लड़के जो हैं जुआड़ी मुआड़ी आते हैं, वहीं पर गांजा पीते हैं, दारू पीते हैं।
चलते हैं, बात करते हैं, चलते चलते।
वो विद्यालय देख लीजिए, वहाँ पे एक बूढ़ी औरत पड़ी है।
हमारे सहयोगी दिखाएँ कि मतलब थोड़ा हम उसको भी दिखाएँ।
हम्म। हमने हमने इसलिए किया है कि मेरे अंदर आस्था में मैं सरकारी कॉलेज से पढ़ा, मैं आया, मैं प्रतिदिन साफ किया, शासन को बताया, मेरे पास कागज है, प्रूफ है। यहाँ लोग बात करते हैं हिंदू मुस्लिम की, हिंदू का, हिंदू गंदा किया है, मुस्लिम गंदा किए, लेकिन ये मैं चैलेंज देता कि यहाँ पर प्रशासन, ये देखिए शंकर जी का मंदिर है, आइए आइए मैं दिखा देता हूँ। ये धर्म के नाम पर सिर्फ वोट मांगेंगे।
एक मिनट,
ये मैं जो है आज ये जब कागज में तैयार किया था तो मैं प्रतिदिन आता था, एक घंटे साफ सफाई करता था, पूजा पाठ करता था।
थोड़ा हमारे सहयोगी ध्यान से थोड़ा इस पे प्रकाश डालें।
देख लीजिए
रुक जाइए भाई साहब, हड़बड़ाइए ना। ये देखिए माँ सरस्वती का इसमें एक मंदिर है छोटा सा, लेकिन आप देख सकते हैं कि यहाँ जंगल पड़ा हुआ है। एक पाँच साल से पहले एक मतलब एक दिन होया करता था, आठ साल से बंद है ये।
आठ सालों से बंद है, आठ सालों से, आठ सालों से बंद है।
आठ साल से पहले यहाँ धूमधाम से, यहाँ कम से कम
ना यहाँ कोई देख देख करने वाला है ना।
ये जो अगरबत्ती लगा हुआ है, मेरे द्वारा पूजा पाठ किया हुआ ये अगरबत्ती है। हमारे बाद कोई भी अध्यापक, कोई टीचर, कोई पूजा पाठ नहीं किया। क्योंकि मैं राजनीति में इंटरेस्ट लेता हूँ, सामाजिक कार्य करता हूँ, तो मैंने ये काम किया। मैंने समाज को जगाने का प्रयास किया। चूंकि मेरे साथ ऐसा दुर्व्यवहार, सौतेला व्यवहार किया, मैं समाजवादी पार्टी कार्यालय प्रभारी हूँ और मेरे नाम पर जातिगत राजनीति किया गया और भाजपा सरकार ने यह टेंडर को कैंसिल किया। इसमें मेरा दस हजार रुपया लगा है आज से तीन साल पहले। वर्तमान सरकार बता नहीं सकती है कि ये दस हजार ये टेंडर कहाँ से हुआ और मेरे टेंडर को उल्टा कैसे। यहाँ पर आदरणीय मनोज सिन्हा के पदनीति सिद्धार्थ राय आए थे, वर्तमान चेयरमैन आए थे भारतीय जनता पार्टी का अनेक, तो मुझे जो है कुत्तों के जैसा व्यवहार कहा गया, इसका फोटो कॉपी को छिल के दे, नहीं तो इस, इस कागज को जांच कराइए, दूध को दूध पानी को पानी आ जाएगा लक्ष्मण शर्मा के साथ। ये मेरा पैसा हम कह रहे हैं कि किसी को आप टेंडर कर दीजिए, हमको पैसे लोभ की लालच नहीं है, लेकिन ये मैंने जो कागज तैयार किया मेरे खून पसीने की कमाई है। और मैं कसम कहता हूँ इस कागज का बदला जो है ये सरकार बदल के रहेंगे हम लोग। या अब सरकार जिस दिन बदलेगी, ये गर्ल्स इंटर कॉलेज जो है, मैं जो वर्तमान सरकार जो बनेगी, मैं उनसे मांग करूंगा कि प्रथम बजट पहले ही सत्र में, जैसे आज से दस साल पहले लड़के लड़कियों को गुलजार का माहौल रहा करता था, ऐसा गुलजार का माहौल रहे। इसी उद्देश्य के साथ मैं राजनीति में आया हूँ, कदम रखा हूँ, समाजवादी पार्टी में कार्य कर रहा हूँ। और समाजवादी पार्टी द्वारा मैं इसलिए उत्प्रेरित हुआ कि उन्होंने इस कॉलेज में दो बजट दिए थे, वहां पर रूम बन के तैयार हुआ है।
ठीक है, मंदिर का स्थिति तो आप देख लिए कि जर्जर स्थिति में है और वर्तमान सरकार ये जो है बीजेपी की सरकार है और यहाँ भी जमनिया विधानसभा में बीजेपी की विधायिका सुनीता सिंह है। लेकिन अगर ध्यान देने की बात हो तो केवल हवा हवाई में और सोशल मीडिया पर ही सब लोग एजुकेशन व्यवस्था सही है। और रही बात मंदिर की व्यवस्था की जाए तो छोड़ दीजिए, हम क्या टिप्पणी करें रिलीजियन पे, बस खाली केवल जात और धर्म और रिलीजन पर लड़ाने की काम लोग करते हैं और उससे अधिक कुछ कर नहीं सकते हैं। अगर ये देखा जाए तो मंदिर का स्थिति देखने के बाद ये देखिए, ये शयन कक्ष है, ये टीचर इसमें रहते थे, ये टीचरों का है, टीचर रहते थे, लेकिन इसका स्थिति देख लीजिए यहाँ का किस जर्जर स्थिति में है। अगर कुत्ता भी यहाँ बैठना चाहे तो बैठ नहीं पाएगा पूर्णतः। बाउंड्री है ये टूट गया है और बाउंड्री टूटने की वजह से यहाँ के जो लोग हैं ये गाय वाय मतलब बांध रहे हैं और आना जाना आगमन है। यहाँ सभी लोग अब देखा जाए तो अब स्कूल और क-, स्कूल कम और भूत बंगला ज़्यादा हो गया है देखा जाए तो यहाँ पे। लेकिन इस एजुकेशन व्यवस्था पर इधर किसी को ध्यान नहीं है, केवल हवा पढ़ने आती हैं।
हवाई है।
यहाँ किसके बच्चे पढ़ने आते हैं?
देखिए, ये समाज जो गरीब कमज़ोर वर्ग के बच्चे हैं वही सरकारी विद्यालय में इस विद्यालय में आते हैं। बाकी लोग तो इंग्लिश मीडियम में तीन हज़ार चार हज़ार रुपये महीने की फीस देकर अपने को पढ़ा लेते हैं, लेकिन हमारे गरीब मजदूर किसान के बच्चे बच्चियाँ जो हैं इस विद्यालय में आती हैं और पढ़ाई के लिए आती हैं, लेकिन फिर भी उसको न सामाजिक सुरक्षा मिल पा रहा है, न उन्हें शौचालय सही से मिल पा रहा है, न एजुकेशन मिल पा रहा है। तो ये बताइए कि हमारे परिवार के घर की बच्चियाँ कैसे पढ़ेगी? यह सरकार जो है शिक्षा पे ध्यान नहीं देगी, मंदिर मस्जिद पे ध्यान देगी। ये सरकार जो है कुछ नहीं करेगी, बस केवल कागज कागज में ही सब काम हो रहा है। जबकि आप हकीकत देख रहे हैं, ये डिजिटल इंडिया का नाम देते हैं जो कि एक छलवा है। गरीब आर्थिक रूप से कमजोर पिछड़ों के लिए ये सरकार एक अभिशाप के रूप में है।
अगर एजुकेशन व्यवस्था की बात करें तो आज़ादी के बाद से और अभी तक प्राइमरी स्कूल से कोई भी नेता, या दलित का नेता हो या कोई भी हो, ये टाट तक नहीं हटवा पाए हैं। अगर सर्वे किया जाए तो आप सर्वे और आंकड़ा इसका निकाल सकते हैं। क्यों? वो इसलिए कि जो बेसिक न्यू है, बच्चे अगर हमारा बेसिक न्यू तैयार कर लेंगे तो वो भी आईपीएस बनेंगे, आईएएस बनेंगे और उच्च कैटेगरियों में बैठेंगे।
जी, जी।
इस वजह से लोग जो बेस है,
जी, जी देखिए देखिए गरीब जो है क्या बोलते हैं, टैलेंट की कमी नहीं है। गरीब हो अमीर हो सब में एक प्रतिभा है, जन्मजात प्रतिभा है। उस प्रतिभा को ये सरकार दबा रही है कि गरीब के बच्चे अगर पढ़ लेंगे तो वो नौकरी मांगेंगे, अगर नहीं पढ़ेंगे तो वो मजदूरी करेंगे, कहीं ठेला लगाएंगे, कहीं चाय बेचेंगे, कहीं पकौड़ा बेचेंगे। ये सरकार वही चाहती है, लेकिन हम ये ठान लिए हैं इस सरकार को हटाना है और नई सरकार, नई सोच और नई उम्मीद के साथ नई सरकार को लाना है।
तो नई सरकार किसको लाएंगे?
मैं जो भी शिक्षा, स्वास्थ्य और बेरोजगारी पे बात करेगा, हम उसके साथ है, हम नौजवान उसके साथ हैं।
क्या नाम है भाई साहब आपका?
मोहम्मद असजद।
तो ये जो देख रहे हैं कि जो एजुकेशन का व्यवस्था है दिलदारनगर में, वो आठ साल पहले करीबन कितने बच्चे यहाँ पढ़ते थे?
अरे कम से कम तीन हज़ार।
तीन हज़ार बच्चियाँ यहाँ पढ़ती थी।
तीन हज़ार
यानी देखा जाए तो एजुकेशन व्यवस्था को ही यहाँ ध्वस्त कर दिया गया है। इस पे क्या राय है, इस पे क्या विचार है?
इसमें राय है कि यही मतलब स्कूल उस्कूल चलवाया जाए।
तो कैसे चलवाया जाएगा, कैसे?
अरे
आठ साल से तो बंद पड़ा हुआ है। इसको किस दृष्टिकोण से देखते हैं एजुकेशन व्यवस्था को? यहाँ कैसे एजुकेशन व्यवस्था सुधरेगा?
यह व्यवस्था है कि दूसरी सरकार अपना लाया जाए अपना सरकार कराया जाए।
हम्म। तो दूसरी सरकार जो आएगी उससे अपेक्षा रखते हैं कि यहाँ का एजुकेशन व्यवस्था सुधर जाएगा।
हाँ सुधर जाएगा इसका व्यवस्था।
तो किसकी सरकार लाना चाहते हैं?
अखिलेश का।
अखिलेश की सरकार लाना।
हाँ हाँ
अखिलेश यादव जी आएँगे तो व्यवस्था सुधर जाएगी एजुकेशन की।
हाँ व्यवस्था सुधर जाएगा।
ये जो इंटर कॉलेज है, देख सकते हैं कि चारों तरफ कूड़े का ढेर है और जो बड़ी बड़ी दीवारें हैं, अगर मेरे सहयोगी से बोलेंगे थोड़ा इस पे थोड़ा अंदर थोड़ा दिखा दें इसमें जाकर कि इतना कूड़ा इसमें फेंका गया है। और ये क्या विद्या की ये क्या बताएं, माँ सरस्वती यहाँ बहुत दुखी, क्या बताएं, यहाँ माँ सरस्वती का थोड़ा भी मतलब अब अस्तित्व ही नहीं है। ये देख सकते हैं कि ये जो बालिका इंटर कॉलेज का ये जो बाउंड्री है, ये सब टोटल का टोटल टूट गया है। और ये कबाड़ देख सकते हैं कि कबाड़ पूर्णतः लोग यहाँ अब कबाड़ फेंकने का कार्य करता है। क्या ना, क्या नाम भाई साहब आपका?
हम रहमत अंसारी।
ये जो आठ साल से बताया जा रहा है कि यहाँ जो इंटर कॉलेज है, जो तीन हजार करीबन लड़कियाँ पढ़ती थी, देखा जाए तो यहाँ जो एजुकेशन का व्यवस्था आज से दस साल पंद्रह साल व्यवस्था बहुत अच्छा था, लेकिन आज जो एजुकेशन व्यवस्था है बहुत ध्वस्त है dildarNagar में।
हम्म। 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 इस इसका जिम्मेदार पूरी सरकार की न होगी।
इसमें क्या पूरी सरकार है,
हाँ एकदम जो वर्तमान सरकार इसकी ज़िम्मेदारी ले, ये तो सरकार के ऊपर डिपेंड करता है। सर्व शिक्षा अभियान किस लिए चलाया जाता है? सर्व शिक्षा अभियान के तहत नहीं आएगा ये तो इंटर कॉलेज की बदनसीबी है और यहाँ की सरकार की कमी है।
तो ये कैसे अभी बदला?
हम लोग तो बहुत बार डीएम को एसपी को सबको जो भी सरकार के यहाँ के जो भी विधायक हुए हैं विधायिका तक खबर है। यहाँ कई बार ये विधायिका सुनीता सिंह यहाँ आ चुकी हैं।
लेकिन किसी को कान तले जू नहीं रौंदता
कहाँ चूँ चूँ है सब अपने पेट भरने में लगे हुए हैं कि।
यहाँ पे।
और क्या?
क्या ना भाई साहब?
कौन सुनने वाला है यहाँ?
तौफीक।
तौफीक जी, एजुकेशन व्यवस्था यहाँ का जो है जर्जर स्थिति है। अब ये जो अभी जो वर्तमान सरकार है, क्या कहेंगे आप, क्या विचार है आपका?
अभी जो रहमत भाई जो बोले हैं, ये हमारी सामने दुकान है, तो हम भी देख रहे हैं यहाँ की हालात।
हाँ जी,
यहाँ की ये गवर्नमेंट की ज़मीन है, मिस यूज लोग कर रहे हैं, पूरे मोहल्ले के लोग मिस यूज कर रहे हैं इसका। कोई यहाँ स्कूल का प्रशासन कोई भी बोलने का नाम नहीं ले रहा है।
तो कैसे सुधरेगा ये अब एजुकेशन व्यवस्था? यहाँ तक कि बता रहे हैं डीएम के यहाँ लोग आवेदन दिए, एप्लीकेशन दिए, लेकिन आरटीआई दिए, लेकिन ऐसा कहीं कुछ नहीं होता है।
अब जब तक से बिल्कुल हाँ, आ, दो दो तीन तीन बार सुनीता सिंह का यहाँ दौरा हो चुका है। डीएम एसडीएम हर इलेक्शन में यहाँ आते हैं, खुद हमसे पंपलेट वगैरह छपवाते हैं, बनवाते हैं, देख नहीं रहे वो लोग।
लेकिन कैसे अभी सुधरेगा?
हाँ, अब कैसे सुधरेगा क्या आप देखिए शासन और प्रशासन
सुधारने का क्या विचार किया जाए? आप लोग यूनिटी दिखाइए, चुनाव आया है, आप लोग सब यूनिटी दिखाइएगा, आप लोग मजबूत हैं अभी आज की डेट में, जब तक चुनाव हो ना जाए।
बिल भाई हाँ जी, लेकिन अब यही है ना कि देखिए शासन और प्रशासन दो ही लोग इसको सुधार सकते हैं।
आप लोग एक एक
अच्छा जन बिल्कुल तो अब हम लोग तो ही अब जैसे कि अब हम लोगों ने चुना हम लोगों ने चुना सुनीता सिंह जी को ठीक है अब उन्होंने ये नहीं किया अब हम लोग अगली बार किसी और को चुनेंगे।
जनता चाह जाएगी तो बहुत कुछ हो जाएगा। जनता जो शासन प्रशासन की बात कर रहे हैं वो तो आपके नौकर हैं। हम्म।
अब अगर से वो भी नहीं करेंगे तो हम लोग क्या किया जाए बताइए। हम लोग अपने हिसाब से।
ओम प्रकाश सिंह अगर आ जाएँगे, ओम प्रकाश सिंह आ जाएँगे, उनको हम लोगों ने दिखा दिया है, इस बार ओम प्रकाश सिंह ज़रूर इसको बनवाएँगे।
ओम प्रकाश सिंह तो यानी कि कौन सरकार?
समाजवादी पार्टी भाई।
अच्छा तो इस बार पार्टी से अपेक्षा रहते हैं आ जाएगा तो एजुकेशन व्यवस्था dildarNagar का सही हो जाएगा।
हाँ, एकदम एकदम। हाँ सही होगा इस बार। इस हाँ इस बार एकदम करेक्ट है कि ओम प्रकाश सिंह जीतेंगे और हमारा इस स्कूल का भी विकास होगा, बाउंड्री भी होगी, सफाई भी होगा।
सही होगा।
ये इतना कचरा नहीं रहेगा जो बीमारी फैलने का कारण है। बीमार सरकार ही बीमारी फैलाती है।
हम शासन से मांग करते हैं कि अभी जो चुनाव जो है सात मार्च को यहाँ अंतिम चरण का चुनाव है।
स्वच्छता अभियान सिर्फ़ कागज़ पे।
ये मीडिया के माध्यम से हम रिक्वेस्ट करना चाहते हैं कि मीडिया जो उस गली को बाउंड्री को दिखा दिया जाए, कम से कम इसको बैरिकेडिंग लगा ब्लॉक कर दिया जाए कि बाहरी लोग एंट्री ना हो, जुआड़ी गजाड़ी मजाड़ी ना हो, कम से कम तो जो हुआ हुआ, अब से सुधरने का नाम हो। यह जो बी एल ओ है, सी ओ है, एस डी एम है, यहाँ के शौचालय की व्यवस्था सुदृढ़ कर दिया जाए, दीवार की बैरिकेडिंग कर दिया जाए। या नगर पंचायत में पैंतालीस सफाई कर्मचारी हैं, फाटक इस की टोटल कूड़े यहाँ पर रखी जाती है। ईओ को नोटिस किया जाए, तलब किया जाए, वो घर बैठे पैसा लेता है, चेयरमैन घर बैठे टेंडर करता है। ग्यारह सभासद हैं, निर्जीव है सभासद यहाँ के, चेयरमैन निर्जीव है, ईओ निर्जीव है। ये विद्यालय इसलिए भ्रष्ट है कि सारे लोग निर्जीव हैं। इसलिए मैं निर्वाचन अधिकारी से रिक्वेस्ट करता हूँ, सब पर कलम लगाइए, मोह माया जिस प्रकार राजतंत्र में सजाए मौत दी जाती है, उसी तरह लोकतंत्र में कर्मचारियों पर बर्खास्तगी का कलम चलाया जाए, तत्काल ये काम होगा। आप सोचेंगे कर्मचारी भी खुश है, मैं भी खुश, तो काम कहाँ से होगा? तो ये चुनाव का माहौल है, ये महापर्व है, महापर्व जो तभी मनाया जाएगा, साफ सुथरा हो, ये कूड़े को युवक को नोटिस दिया जाए। देखिए वो नगर पंचायत की वो गाड़ी है, उस गाड़ी को हटाया जाए। अब मैं जो ये जो है नगर पंचायत जिलाधिकारी द्वारा जीआईसी इंटर कॉलेज मनोज कुमार यादव जो जेई द्वारा ये जो टेंडर हुआ है, इस टेंडर को तत्काल कितने लगेगा?
ये तो आप दिखा चुके हैं।
पंद्रह दिन लगेगा, ये दीवार जुट जाएगी, ठेकेदार के खाते में पैसा जाएगा। लेकिन सवाल तो यहाँ पर है कि जितने भी टेंडर हो तो बीस परसेंट कमीशन जाता है। ये मैं नहीं कहता हूँ, ये मीडिया कहती है, मीडिया भी नहीं कहते तो मौके पे जाइए निरीक्षण कीजिए। ये कागज कमीशन के चक्कर में नहीं पास हुआ है। वहाँ का जो बाबू है हमसे बीस परसेंट कमीशन मांग रहा था, मैं बीस परसेंट का चाहता पाँच परसेंट वो कराया कि पाँच परसेंट तो मैं क्यों दूँ पैसा उसको? अब पैसा न देने का रीजन है कि ये कागज जो है कैंसिल कर दिया, ये दीवार टूट गया, उसी को बदौलत जो यहाँ पर, यहाँ पर सबसे बड़ी बात जानते हैं ये दीवार क्यों टूटा? यह शराबियों का अड्डा है, शराब जो ये व्यापार करने वाले हैं।
ये सेक्स रैकेट करने वाले लोग हैं, यहाँ पर आते हैं, सोते हैं, कौन देखेगा? यहाँ पर हजारों कमरे कमरे हैं, सोने की व्यवस्था है। यहाँ पर तो विद्या के नाम पर इतनी यहाँ गंदगी कोठे मोठे चल रहे हैं कि भगवान करे ये नरक है। ये दिलदारनगर बाजार जो बहुत बड़ा आबादी है, नगर, इसको आदर्श नगर पंचायत घोषित कर दिया गया। आ कसम से कहते हैं कि ये मीडिया में अगर जाएगा तो लोग कहेंगे कि दिलदार, पूरे भारत में दिलदारनगर ऐसा क्षेत्र है कि जो एकदम कबाड़ा से है। ऐसे भी दुर्दशा तो नगर पंचायत में किसी भी कर्मचारी के पास आइडेंटिटी कार्ड नहीं है। ग्यारह सभासद स्टील का बोर्ड लगा वो भी गायब। चार करोड़ पैंतीस लाख का एपीजे अब्दुल कलाम घोटाला हुआ है। ग्यारह यूपीएस है पाँच पाँच किलो वाट का। कितना भ्रष्टाचार हुआ है कि हम क्या करें। हम तो हम तो इसलिए हम आए हैं कि मैं सरकारी कॉलेज से पढ़ा था कि वहाँ की सरकारी, मेरी सिस्टर जो थी यहाँ पर उनके सहेलियाँ पढ़ती थी, तीन हज़ार सहेल लड़कियाँ थी। मैं खुद आया था सिलाई मशीन लेकर सहन कर यहाँ की अगल बगल जितनी भी लड़कियाँ हैं, कोई कोई जो है मेडिकल नहीं बन सकती है क्योंकि उन्होंने बायोलॉजी से कभी क्लासें नहीं की। यहाँ पर लड़कियों को बायोलॉजी का क्लास करने के लिए मात्र यही संस्था था, लड़कियों को इंजीनियर बनने के लिए मात्र यही क्लास था। अब तो लड़कियाँ क्या करेंगी, कुछ चुपचाप बैठेंगी, घर पर बैठेंगी, शादी ब्याह होगा, जाएंगी आएंगी, लेकिन शिक्षा से उनको वंचित किया जा रहा है। इसलिए मैं रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ कि इस विधानसभा में परिवर्तन की हो, एक नई सरकार के गठन, एक यही जो मंदिर है आज से जो पाँच साल पहले था वो विस्तार रूप से हो।
नमस्कार, मैं pradhanshishyaajay, उत्तर प्रदेश जिला गाजीपुर दिलदारनगर में है, अपने सहयोगी सूर्य प्रताप सिंह के साथ।